सो गाइस, अगर आप लोग रियलमी के डिवाइस यूज़ कर रहे हैं और रियलमी के डिवाइस में अगर आप लोगों को Status Bar में क्लॉक का आइकॉन शो कर रहा है और उस क्लॉक के आइकॉन को अगर आप लोगों को रिमूव करना हो तो कैसे करेंगे, वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकॉन को प्रेस कर लेना है। जैसे कि अभी आप लोग हमारे फ़ोन में देख सकते हैं Status Bar में कि अभी भी हमें एक क्लॉक का आइकॉन शो कर रहा है। अगर हमें इसे हटाना हो तो सिंपल क्या करेंगे, आप लोग अपने फ़ोन में क्लॉक एप्लीकेशन पे क्लिक करना होगा, ठीक है। अब ये जो आप लोग को आइकॉन शो करता है वो आइकॉन इसलिए शो करता है क्योंकि हमारे फ़ोन में अलार्म सेटअप रहता है। अगर अलार्म सेटअप है तो हमारे फ़ोन के Status Bar में यह आइकॉन शो करेगा। अगर आप लोगों को इसे रिमूव करना हो तो सिंपल आप लोग इसे अनटिक कर दीजिएगा, आ, मतलब अलार्म को, तो आप लोग का जो आइकॉन रहेगा वो शो होना बंद हो जाएगा। ओके, इसके अलावा आ, कुछ कुछ रियलमी के फ़ोनों में आ, इसे मतलब अगर आप लोग को अलार्म भी चालू रखना है बट क्लॉक शो नहीं होना चाहिए आप लोग का, मतलब वो आइकॉन शो नहीं होना चाहिए, तो इसके लिए और एक तरीका भी रहता है। आप लोग अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करेंगे, then आप लोगों को क्लिक करना होगा नोटिफिकेशंस एंड Status Bar पे, और Status Bar पे हम क्लिक करेंगे। Then यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे अलार्म का एक आइकॉन यहाँ पे शो कर रहा है ना, आप लोग इसको अनटिक कर दीजिएगा। अनटिक करने के बाद क्या होगा, आप लोग को Status Bar में अलार्म का आइकॉन यहाँ पे शो नहीं करेगा। तो इस तरीके से आप लोग इस आइकॉन को रिमूव कर सकते हैं। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.